ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। पूर्व प्रधानमंत्री atalbiharivajpayee की आज निन्यानवेवीं जयंती है और इस मौके पर सीएम योगी अटल जी के पैतृक गांव यानी कि बटेश्वर पहुंचे। यहां सीएम योगी ने पहले अटल जी को श्रद्धांजलि दी, इसके बाद उनकी प्रतिमा और म्यूजियम का इनॉग्रेशन किया। साथ ही आगरा से मथुरा वृंदावन के लिए हेलीकॉप्टर सेवा की भी शुरुआत की। इसके बाद उन्होंने 100 करोड़ रुपए की योजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया। इसमें हेलीपोर्ट सेवा भी शामिल है। आपको बता दें कि सीएम योगी आदित्यनाथ ने बटन दबाकर इन योजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण किया। इस दौरान योगी ने कहा कि बटेश्वर से atalbiharivajpayee का निरंतर संवाद बना रहा है। पक्ष विपक्ष छोटे बड़े को लेकर चलने का काम उन्होंने शुरू से किया और अस्थिर सरकारें किस कदर खतरनाक होती हैं उसका उदाहरण भी उन्होंने दिया कि वो पाकिस्तान है, वहां एक रोटी को लोग तरस रहे हैं। प्रधानमंत्री साढ़े प्रधानमंत्री लोगों को अनाज दे रहे हैं, उन्होंने मोदी का भी जिक्र किया और अगले 5 साल की गारंटी दी है। सीएम योगी ने कहा कि डबल इंजन सरकार से Uttar Pradesh में विकास हुआ है। यूपी आज देश में दूसरे स्थान पर है, प्रदेश में सुशासन है और प्रदेश में विकास गांव की कनेक्टिविटी के साथ हवाई सेवा भी शुरू हो रही है। साल 2017 में देश के पर्यटन में तीसरे स्थान पर था, आज कोई आसपास नहीं है।